तो गाइज अब हम आ गए चैप्टर के बिल्कुल लास्ट टॉपिक पे, जो है थ्री Dimensional Motion यानी थ्री डी motion. तो यार थ्री डी motion मैंने आपको मैंने आपको पहले जैसे एग्जांपल दिया था कि कोई भी फ्लाइंग इंसेक्ट या किसी भी बर्ड या किसी भी चीज़ का अगर आप motion ऑब्जर्व करो तो यार वो तीनों डायमेंशन में हो रहा होता है, वो ऊपर नीचे आगे पीछे लेफ्ट राइट सारे डायरेक्शन में मूव कर रहा होता है। तो ये जो motion होता है इसको बोलते हैं थ्री डी motion, ठीक है, क्योंकि ये ना कोई लाइन पे हो रहा है ना कोई प्लेन में हो रहा है, ये पूरे स्पेस में हो रहा है। तो थ्री डी motion में सबसे पहले पढ़ेंगे हम डिस्प्लेसमेंट। तो ये वही चीज़ है कि अगर हम किसी point x one comma y one comma z one से किसी दूसरे point x two comma y two comma z two पे अगर जाते हैं तो जो डिस्प्लेसमेंट हुआ इस केस में हमारा, वो हमारा हुआ ये A B vector and origin हमारा ओ है, ठीक है। तो हम इस ट्रायंगल से बोल सकते हैं कि मेरा A B vector is equal to O B vector minus O A vector. तो ओ बी वेक्टर मेरा क्या था, x two i cap plus y two j cap plus z two k cap minus of x one i cap plus, y one j cap plus z one k cap. यहाँ से हमारा आ जाएगा x two minus x one i cap plus y two minus y one j cap plus z two minus z one k cap. तो यहाँ से बहुत क्लियरली हमें दिख रहा है कि हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है वो इन टर्म्स ऑफ कोऑर्डिनेट्स ये बनता है, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद हम आएँगे वेलोसिटी पे। तो जो चीज़ वन डी टू डी में हो रही थी वही चीज़ थ्री डी में होगी। यहाँ भी हम लिख सकते हैं कि हमारा we x जो है वो होगा आपका D S x by D T. Similarly आपका जो वी वाई होगा ये होगा आपका D of S Y by D T, या यू या डी एस एक्स को मैं डी एक्स ही बोल देता हूँ, D x by D T, ठीक है। इसको मैं बोलता हूँ D Y by D T. And मेरा जो वी जेड होगा ना, बस एक चीज़ डिफरेंट है टू डी थ्री डी में कि एक नया डायमेंशन आता है वो जेड एक्सिस के अलोंग होता है, ठीक है। तो यहाँ बोलेंगे D of S Z by D T and S Z तो जेड ही होता है, तो D Z by D T, ठीक है, into i cap into j cap और इंटू के कैप। तो यार ये तो अपने we x V Y और वी जेड हो गए in terms of X Y Z. इसके अलावा uh, वही चीज़ है कि अगर आपको कोई आ, मतलब अगर आपको कोई वेलोसिटी दी हो ऑब्जेक्ट की तो आप उसके कंपोनेंट्स कर सकते हो अलॉन्ग एक्स वाई जेड। जैसे टू डी में हम करते थे कॉस थीटा साइन थीटा, वैसे हम यहाँ थ्री डी में भी कंपोनेंट्स कर सकते हैं। कैसे करते हैं वो देखते हैं। चलो मान लो मेरी वेलोसिटी जो है पार्टिकल की, वो देखो ये मेरा एक्स है, ये मेरा वाई है एंड ये मेरा जेड है। अब इसको ऐसे सोचो कि एक्स वाई प्लेन जो है वो मेरे स्क्रीन की प्लेन है एंड जेड जो है मेरे स्क्रीन से बाहर आ रही है, ठीक है। ऐसे इमेजिन करना चीज़ को। अब यहाँ मैंने कोई वेलोसिटी वेक्टर ले लिया, वी वेक्टर। अब मैंने पूछ रहा हूँ कि मुझे V X V Y V Z बताओ, तो सबसे पहले मुझे पैरामीटर्स डिफाइन करने पड़ेंगे। पहला पैरामीटर कि ये जो, जो मेरा वी वेक्टर है ना, वी वेक्टर है ना, ये मेरे एक्स से कितना एंगल बना रहा है in, in X Y plane. X Y plane में जो वेल-, जो मेरा, अब आ-, आपको अभी फ़िलहाल दिख रहा है कि ये वी एक एरो है और ये स्क्रीन के अंदर है, पर ऐसा है नहीं असल में। असल में ये एरो स्क्रीन से बाहर आ रहा है, पर क्योंकि ये स्क्रीन आपकी टू डी है और मैं भी टू डी में पढ़ा रहा हूँ तो आपको दिख नहीं रहा। पर ऐसा मान लो कि ये एरो है, ये एक्स वाई प्लेन के बाहर आ रहा है, थोड़ा सा तिरछा है, एंगल पे है, तो उसका कंपोनेंट है जो एक्स वाई प्लेन पे है और एक कंपोनेंट है जो स्क्रीन के बाहर आ रहा है, पर वो हमें दिख नहीं रहा। तो ये जो एंगल बना रहा है ना आपका वेक्टर विथ एक्स एक्सिस, इसको हम बोलते हैं थीटा। एंड इसका एक कंपोनेंट अगर मैं ड्रॉप करूँ एक्स जेड प्लेन पे, ठीक है, तो ऐसे कंपोनेंट ड्रॉप होगा। ये जो कंपोनेंट है, ये जो एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस से, इसको हम बोलेंगे फाई, ठीक है। तो ये जो थीटा एंगल है वो एक्स वाई प्लेन में बन रहा है, जो फाई एंगल है वो आपका एक्स जेड प्लेन में बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं लिखना चाहूँ एक्स कंपोनेंट, अगर मैं लिखना चाहूँ we x, तो ये चीज़ ट्रिगोनोमेट्री से बहुत क्लियरली, अ, दिख रही है कि आपका जो we x है वो कितना है। We x जो है वो देखो, इसको ऐसे सोचो कि सबसे पहले आप वी को एक्स जेड प्लेन में उसका प्रोजेक्शन लो। तो ये जो, ये जो प्रोजेक्शन मैंने ड्रॉ किया है, ये प्रोजेक्शन मैंने ड्रॉ किया है, इसकी लेंथ कितनी होगी? इसकी लेंथ होगी we cos theta, ठीक है। अब मुझे निकालना एक्स के अलोंग, तो मैं उसका भी कंपोनेंट लूँगा एक्स के अलोंग, तो वो होगा v cos theta cos phi. ये आपका होगा v cos theta cos phi, मतलब वही mod of v cos theta cos phi i cap, ये होगा आपका we x. Similarly आपका वी वाई, ये कैसे निकालेंगे? ये we sine theta, ठीक है, इसका अलग साइन, अलग साइन थीटा, तो बस इसका भी साइन थीटा ही आएगा, तो ये आएगा आपका mod of v into sine theta j cap. और सिमिलरली आपका जो जेड के अलोंग है वी जेड, वो क्या है, इसका कम, अ, वी का component along x Z plane वो होगा we cos theta and उसका कंपोनेंट अलोंग जेड एक्सिस, तो वहाँ पे आएगा साइन फाई, तो ये होगा आपका v of cos theta sine phi k cap. तो यार अगर आपको दिया हो कि आपका पार्टिकल जो है, आपका जो वेक्टर है उसकी लेंथ है कुछ v, तो उसका अगर एंगल बन रहा है theta from x axis in x y plane and बन रहा है phi from x axis in x z plane, तो उसके जो components v x v y v z होंगे वो ये होंगे। खैर ये पोलर कोऑर्डिनेट्स का हिस्सा है, ये पोलर कोऑर्डिनेट्स का हिस्सा है, बट I believe कि आपको ये चीज़ आनी ज़रूरी है, ठीक है। तो जैसे आपने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स पढ़ा था ना बचपन में, नाइन्थ में, टेंथ में, वैसे ही एक और कोऑर्डिनेट सिस्टम होती होती polar coordinate system. Polar coordinate system में क्या करते थे, कार्टेशियन में हम ये करते थे कि भाई एक्स वाई जेड में सीधे सीधे हिस्से कर दिए, किसी भी चीज़ के कंपोनेंट कर दिए एक्स वाई जेड के अलोंग। यहाँ हम क्या करते हैं, पोलर कोऑर्डिनेट्स चलते हैं। पोलर कोऑर्डिनेट्स जैसे यहाँ होता है x comma y comma z, वैसे पोलर कोऑर्डिनेट होता है r comma theta comma phi, ठीक है। तो आर थीटा फाई क्या होता है कि आर वो डिस्टेंस है, r is distance of particle from origin, ये होता है आपका रेडियस वेक्टर एक तरीके से, पोजीशन वेक्टर। फिर थीटा जो है ना, यह है angle made by r vector from x axis in x y plane. Similarly आपका जो फाई है ना, वो वही है angle made by r vector from x axis in x z plane. बस, तो पोलर कोऑर्डिनेट्स एक नया कोऑर्डिनेट सिस्टम है, आपके लिए नया है। यहाँ बस आप आर थीटा फाई ये तीन पैरामीटर्स के टर्म्स में आप किसी भी पार्टिकल, किसी भी चीज़ का लोकेशन बता सकते हो। तो अगर मैंने वेलोसिटी का बता दिया कि मेरा वेलोसिटी वेक्टर जो है वो थीटा फाई बना रहा है रिस्पेक्टिवली, तो मेरा v x v y v z का फॉर्मूला ये रहे। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में दिया हो चीज़ें तो ये सीख, ये देख सकते हो आप जो मैंने ऊपर लिखा है, ये जो लिखा है मैंने, ये है मेरा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में। थोड़ा थोड़ा मैसी हो गया है बट हाँ, दिस इज कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स।
और बाकी जो लिखा है सब पोलर कोऑर्डिनेट्स है, ठीक है। तो ये हो गया वेलोसिटी। तो बेसिक बात तो यही थी जो मैंने रेड बॉक्स में लिखी है, एंड ये जो बाकी का दिखा है ये तो पोलर कोऑर्डिनेट्स दिखा है आपको। इसके बाद आते हैं हम एक्सेलरेशन पे। एक्सेलरेशन में क्या होगा, वही सेम चीज़, मेरा ए एक्स जो होगा वो होगा क्या, d v x by d t I cap plus, ठीक है, ए एक्स हो गया। वैसे ए वाई क्या होगा, d v y by d t J cap, और मेरा ए जेड क्या होगा, d v z by d t K cap, और इसको हम लिख सकते हैं d square x by d t square I cap, इसको हम लिख सकते हैं d square y by d t square J cap, इसको लिख सकते हैं d square z by d t square K cap. यानी आपके एक्सेलरेशन के तीन component A X A Y A Z ऐसे ऐसे बनेंगे। अब अगर आप मुझसे पूछें कि पोलर कोऑर्डिनेट्स में क्या होगा, तो पोलर कोऑर्डिनेट्स में थोड़ा गंदा बनेगा, फिलहाल हमारे समझना ज़रूरी नहीं है, वो आप मैथमेटिकली खुद डिराइव कर सकते हो, पर वो अभी पढ़ाऊँगा तो काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाएगी चीज़ें। तो यार वही है कि जो हमने वन डी टू डी में पढ़े थे, आ, कि वन डी में क्या पढ़ा था, वही कि डिस्प्लेसमेंट एक्स होता है, वेलोसिटी वी एक्स होती है, वो होती है d x by d t, and acceleration होता है d v x by d t या, या d square x by d t square. ये वही चीज़ है, बट यहाँ तीन तीन डायमेंशन है, तो सारी चीज़ें तीन बार आएगी, ये ए एक्स, ये ए वाई, ए जेड, और ये तीनों आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं। तो ए जेड जो है ना वो ए वाई का फंक्शन नहीं होता, ठीक है, तो वो हमें सोचने की ज़रूरत नहीं है। ये तीनों इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट्स, अ, या डायरेक्शंस है, तो हमें बस इन तीनों को अलग-अलग ट्रीट करना है और फिर उनको कंबाइन कर देना है इन दी एंड। तो ये हमारा हो गया थ्री Dimensional Motion. इसी के साथ हमारा Kinematics चैप्टर ख़त्म होता है। Thank you.